द्रोण ने एकलव्य को क्यों शिक्षा नहीं दी। एकलव्य एक गरीब शिकारी का पुत्र था। वे जंगल में हिर्णों को बचाने के लिए तिरंदाजी सिखना चाहता था। क्योंकि वे तेंदुवे द्वारा शिकार किये जा रहे थे। इसलिए वे द्रोण चाहर के पास गया और उन्हें तिरंदाजी सिखाने के लिए अनुरोध किया। द्रोण चाहर शाही परिवार के शिक्षक थे। उन दिनों में एक नियम के अनुसार शाही परिवार के सदस्यों को, सिखाने वाले शिक्षकों को, राज्य कला के विधियों को किसी और को सिखाने की अनुमती नहीं थी इस शेत्र की सुरक्षा के लिए किसी के रूप में शक्तिशाली लोगों को शक्तिशाली बनाने के लिए मना किया गया था इसी कारण गुरु द्रोनचारे ने एक लव्य को अपनी सैन्य कला को सिखाने से पून रूप से मना कर दिया एक लव्य इस बात से थोड़ा दुखी हुआ परंतु अपने दिल में एकलव्य ने पहले ही दुरुणाचार को अपने गुरु के रूप में सुविकार कर लिया था वे घर चला गया और वहां उसने अपने गुरु दुरुणाचार की एक मिट्टी की प्रतिमा बनाई और जंगल के बीचों बीच उस प्रतिमा को स्थापित करके वे चुपचुपगर गुरु दुरुणाचार की सेने कलाओं को सीखने लगा कुछ वर्षों के बाद इमानदारी और व्यवहार के साथ उसने तिरंदाजी सीख लिया और कला में राजकुमारों की तुलना से बेहतर बहतर बन गया एकलव्य तिरंदाजी में इतना निपून था कि वे आँखे बंद करके भी किसी भी जानवर की आवाज सुनकर उस बर कुछ ही पल में निशाना साथ सकता था एक दिन अर्जुन को एकलव्य की इस असीम प्रतिमा के बारे में पता चला और अर्जुन ने देखा कि एकलव्य उससे भी ज्यादा धनुष चलाने में निपून है एकलव्य की निपूनता को देख अरजुन ने एकदम से एकलव्य से प्रश्न किया आपको किसने तीरंदाजी सिखाई प्रश्न सुनते ही कलव्य ने उत्तर दिया मेरे गुरु द्रोनचारे जीने ये सुनकर अरजुन और बहुत आश्चेरे चकित हुआ और कुरोधित भी हुआ अरजुन द्रोनचार के पास गया और गुस्से से कहा आपने ऐसा कैसे किया आपने हमें दोखा दिया है आपने जो किया वे अपराध है आप मुझे किवल बेतरियन तीरंदाजी सिखाना चाहते थे लेकिन आपने एकलवे को सिखाया और उसे मुझसे अधिक कुशल वनाया ये सुनकर द्रोनचार उलजन में थे और ब्रहमित भी वे सोच में पढ़ गए कि ऐसा कौन सा शत्र है जो अरजुन से अच्छा धनूरदर है द्रोनचार इस बात का विश्वास नहीं कर पा रहे थे क्योंग बालक यानि कि एकलवे अरजुन से अच्छा धनूरदर कैसे हो सकता है तब द्रोनचार और अरजुन में मिलकर उस लड़के से मिलने का फैसला किया और वहां उसके पास गए एकलवे ने अपने गुरु को महान समान और प्रेम के साथ स्वागत किया उसके बाद एकलवे अरजुन और गुरु द्रोनचार को जंगल में स्तित उस मिट्टी की मूर्थी के सामने लेकर गया उसने दोनों को दुरोनाचार के बनाय हुए मूर्ति को दिखाया एकलव ने उनको सब बताया कैसे उसने दुरोनाचार से सभी विद्या सीखा दुरोनाचार इस बात का हल निकाल नहीं पा रहे थे कि अब वह क्या करें राचिन काल में गुरु छात्र में ग्यान लेने के बाद एक सामाने प तुम मेरे से एशिख्षा प्रापत की है तो मुझे गुरू दक्षिना जरूर देना चाहिए। एकलव इस बात से खुश हुआ और उसने गुरू द्रोनाचारे से पूछा। आपको गुरु दक्षिना में क्या चाहिए गुरु जी तब द्रोणाचारे ने उत्तर दिया मुझे तुम्हारे दाहिने हाथ का अंगुठा दे दो इकलव्य जानता था कि अंगुठे के बिना तिरंदाजी का अभ्यास नहीं किया जा सकता था परन्तु तब भी एकलव्य ने अंगुठे को काटकर गुरु दक्षिना में दिया इस परकार गुरु द्रोणाचारे ने राजकुमारों को दिये हुए परन को पूरा किया और एकलव्य का थान किया कहानी की शिक्षा और इसका मेहत उकलव्य ने बिना किसी लोव मेहनत और लगन एपने गुरु से दूर रहकर भी शिक्षा प्राप्त की कहानी सुनने पर बहुत दुख लगता है क्योंकि दुरोणाचार ने उकलव्य के साथ अन्याय किया प्रंतु अगर हम देखें तो एक लव्य ने इतना बड़ा गुरु दक्षना देकर शिश्यतत का अर्थ पूरे दुनिया में समझाया और इसलिए उन्हें ही सबसे पहले एक अच्छे शिश्य के नाम से याद किया जाता है तो यह थी हमारी कहानी आज की तो कहानी आपको कैसी लगी केमेंट करके ज़रू बताएं चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें अब बैल आइकन को प्रेस करके वाल पे सट कर दें ताकि यसी धेर सारी वीडियो आप तो पहुंचती रहें मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नहीं कहानी के साथ